और चलिए सत्पाल प्रमचारी के साथ हवारे डेपिटी एडिटर विनोद लामबा भी मौझूद है बातशीत करेंगे ओवर टू यू विनोद लेकिन इशित तोर पर तमाम सांसदों ने कल शपत ली है और पहली बार जो सांसद बन कर आए वो भी शपत ली है लेकिन सत्पाल प्रमचारी महराज की हम बात करेंगे जो की पूजा पाठ और अपने जिस तरह से महराज भी है और तमाम पूजा पाठ के साथ जो धार्बेक उनकी रिती रिवाज है और कुन जो कुछ चुनिंदा सांसत थे जिनोंने संस्कृत में शपत ली सांसत पद की उनमें से सत्पाल ब्रहमचारी जी थे जो कि सौनिपत से कॉंग्रेस के सांसत असर एक महतपूर्ण लमा नजर आया आपका जैसा कि आपका पूरा आचरन रहा है पूजा पाठ का ब्रहमचारी हैं और तमाम जो चीजे हैं कल संस्कृत भाषा में शपत लेने वाले उन चुनिंदा सांसतों में आप भी रहे जो कल पार्लेमेट में नजर आए देखिए संस्कृत सब भासाओं की जन्नी है संस्कृत ही सब भासा ही निकलती है और संस्कृत हमारा पुरातों से सुलूट से ही संस्कृत प्रभावी देश रहा है और मेरा तो सब्जेक्ट ही संस्कृत रहा है संस्कित राय सर एक बात में लगातार कह रहा था जब से आपकी इंट्री हुई हर्याना में और जिस तरह से उबीदवारी में नाम था फिर सांसद बने एक जो छवी की बात होती थी तो कॉंग्रेस के पास भी आप जैसी एक धार्मिक और पूजा पार्ट के साथ रहने वाले सांसद आ चुके हैं कितना महतपूर हो जाता है सनातन से जुड़े रहना और आपके जो पूरी प्रैक्टिस रही है यानि कि पुजारी के तोर पर भी चाहे आप जीन में जुलाना की बात कर लीजे या फिर हरिदवार की बात कर लीजे कितना महतपूर और कितना प्लस है देखिए सोनिपत हलके में हमारे तीन से चार आश्रम है और आज से नहीं डेड़ सो वर्स पुराने आश्रम है जाए गांगोली हो पिंडारा हो सफिदों हो और संस्था के जितने भी सेवक हैं वही छेतर है सोनिपत और जीन का रोतक चाहिड का और आश्रम आज से नहीं द्वार में भी दुआसरम है गवसाला भी है यहां भी गवसाला हैं मैं सनातन धर्म का पालन करने वाला और साथ में चछतिस विरादरी का मैं सम्मान करता हूं सभी धर्मों का मैं अपने और से सम्मान करता हूं चाहिए किसी भी धर्म की लोग हों सब को यह जैसा मानता हू कितना ये सर बात कर लेते हैं कि अब जो प्राइटीज क्या है बत और सांसद मैं पूछूँ तो MP साब आपकी प्रात्विक्ता क्या रहेगी हर्याणा की वो कौन सी आवाज है सौनिपत की वो कौन सी आवाज है कौन से मुद्दे है जो MP सत्पाल ब्रमचारी जी के जरिए लो सौनिपत से लगभग 15-20,000 वेक्ति रोज दिली आता है अपने रोजगार के लिए वेपार के लिए अन्ने कामों के लिए मेरी प्रात्मिक्ता है मेट्रो जब मेरट जा सकती है मेरट से भी आगे जा चुकी है और इधर हमारा रोह तक आ चुकी है हमारे MP साब के प्रियास स दिपेंदर जी के तो यहां भी मेरे प्रियास रहेगा कि सौनिपत जल्दी से जल्दी मेट्रो का काम सुरू हो MP साब कुछ गोश्टाएं अभी हुई थी जब अचार सहीता नहीं लगी थी बाजपा के दुवारा एक्स्टेंशन की बात की गए थी उसमें ये था कि दिल्ली सरकार की तरब से स्विक्रिती नहीं हो रही है क्या वो सब प्लान में ही सौनिपत था या सौनिपत के लिए न करोना के बाद दो तिन ट्रेनें ऐसी हैं जो अभी भी नहीं रुक रही हैं या चल नहीं रही हैं मेरा प्रियास रहेगा दोनों ट्रेने सुबह के टैम और साम के टैम जब भी जैसे वो चलती थी उसी परकार चलाने का काम मैं सरकार से करा हूँगा रेलवे मंत्री से भी मि जो बता है उसको हटाने का काम भी मैं करूंगा। मान्य राहुल गांजी जी और मान्य खडगे साहब कल है तो आज भी हो सकती है। जी चेरा और तेई सो बोट से दो हजार सक्यास थोड़ा आगे उसमें राई में रहा। तो ये ऐसे ऐसे जो कई ऐसी विधान सवाई हैं अगर इनमें भी दो तीन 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 अजार मिल जाते तो निश्यत हम पच्पन और साथ के पार पहुंचते और आना अलब विधान सवा लोक सवा का चुनाओ अलग प्रेकर होता है। मारजन का तो शैल्जा जी हो हैं तमाम लोग उन्होंने भी कहा कि भई उमीदवार ठीक नहीं थे हाला कि आप जीच के भी आ चुके हैं वादकत में हो चुकी है लेकिन फिर भी कह रहे हैं कि अगर सौनीपत में कोई और उमीदवार देते हैं तो मारजन बड़ा हो सकता था तो यो तो हाई कमान का काम है ठीक क्या पता कितना बड़ा होता अच्छी बात है वो कह रहे हैं कोई उमीदवार होते तो बता देते हैं उस समय लेकिन मैं बहिंजी हैं बड़ी हैं सिनियर हैं हमारी मैं उनका सम्मान करता हूँ सर आगे की रणनीती कॉंग्रेस की किस तरह से नजर आती है आपने का 46 पे आप लोग जीते हैं जो की फैक्ट है 44 पे भाजपा रही है लेकिन जो मेरी जानकारी है रहतक में एक बड़ी बैठक की गई और वपेंदर सिंग हुड़ा साब के गड़ में ही सीधा चैलेंज देने का काम अब भाजपा कर रही है क्योंकि सीधा असर तो विदानसवा चुनाव में होता है और जो जानकारी है हम भाजपा के सुत्रों से उन्हों लोगोंने 60 सीधों का टार्गेट रखा है 60 मिशन रखा है आगामी विदानसवा चुनाव के लिए पीछे भी उन्होंने पचेतर का रखा था नारा भी दिया था पचेतर पार और अब लोग सभा में 400 पार का नारा दिया है आपके सामने है सर कितना असल होगा विदानसवा चुनाव पेंपी साब आपको लगता है कि जो कॉंग्रेस का परदशन रहा है है और कहीं न कहीं वोट परसंटेज की बात की जाए तो सांसद हैं दिपेंदर हुडा वो लगातार कहते हैं कि हाइस्ट जो ग्रोथ है पूरे हर्याणा की जो ग्रोथ रही है पूरे देश में सबसे हाइस रही है इसका कितना फाइदा एंपी साब आप विदानसवा चुनाव में देखिए हमारे रोह तक से जो एंपी हैं स्रीमान दिपेंदर हुडा साब बहुत महंती निसान है और युवा सक्ति को 36 बरादरी को साथ चलने वाला व हरियाना में कॉंग्रेस की सरकार बनीगी लोगों को भी रोजगार किया है पहले आपने देख लिया होगा नेट हो चैनिट हो कोई भी प्रिक्सा हो उसमें सारी गड़बडियां पाती मानना भी उनके मंत्री ने माना कि हां गलती हुई है फिर भी रही बात हरियाना की वह वीस्यू को ठीक है उन्होंने दिया हम सब सम्वान करते हैं लेकिन चार बड़ी जातियों को जो आरक्संट टैन परसंट दिया था हुड़ा सरकार सावने हुड़ा जी ने अपने मुक्छी मंतित akal में और कौंग्रेस की सरकार में लेकिन उसको बंद करने ने का काम भी थो भारतीयंता पाल्टी की सरकार ने किया 10% बड़ी जातियों को जो आरक्षन दिया था जिसमें ब्रहमन बनिया, राजपोद और एक जाती और ठाकुर उनको 10% जो गरीवी रेखा में थे उनको 10% का आरक्षन दिया था लेकिन बहुत दुर्भाग्य की बात है इस सरकार ने आते ही उसको बंद किया भारती जिनता पार्टी रोजगार देती नहीं है, छीनती है एमपी साब एक आखरी सवाल, आचार सहीता जब से हटी है उसके बाद जो मौझूदा सरकार है, कई बड़े फैसले उन लोगों ने लिये है तीन महिने का वक्त है, पचास अजार नोकरी का टार्गेट रख दिया है, सीम साब ने इन तमाम चीजों को करते हुए, क्या आप लोगों को लगता है कि भाजपा अपनी तरह से तमाम जो प्रयास कर रही है, वो विदान सबा चुनाब तक काम आएंगे, उनकी मजबूती होंगी, क्योंकि वो तो अब युद स्तर पर नोकरी की और तमाम ऐसे जो कारे हैं, वो करते हुए नजर आ रहे हैं दस साल से आपका रास था हरियाना में, वो बताएं कौन सी नोकरी दिये, अब चुनावी वादे हैं ये, ये तो खुदी कहते हैं हमारे जुमले थे, आपने कितने कियोंगे, दो क्रोड भारत के परधान मंतरी आदेनी नरेंदर मोदी जी ने का था कि दो क्रोड लोगों को हर साल रोजगार देंगे, आप पूछ रहे हैं ना, उनसे आंकड़े कितने रोजगार, और हरियाना में तो ऐसा हाल है, दो लाक रिक्त पद आज भी हैं, युवा को कौन सा कोसल, विकास कोसल बता नहीं क्या क्या नाम रखते हैं, नहीं नहीं, उनमें पंदरह आजार पर बंदवा मजदूर की तरह रखना चाहते हैं, आप अगनीवीर देख लीजिए, इनके लोगों ने, इनके घटों नहीं माना कि अगनीवीर ठीक नहीं है, और ये मानिया हमारे जो रहुल गांदी जी ने ये काया कि जब हमारी सरकार कॉंग्रेस की बन जाएगी, ये अगनी सवाल कल आप संसद में थे, पहला आपका दिन था, आपकी शपत हो गई, और उसी से जुड़ा हुआ, मैं ये पूछूंगा कि जब 2014 का चुनाव करतीजा आया, 19 का आया, तो जो सत्ता पक्ष है, उसकी सीट भरी रहती थी, लेकिन 234 सीटों के साथ आप बड़ा मजबूत स विपक्ष नजर आता है, क्या वो फीलिंग आप लोग भी महसूस कर पा रहे हैं, लोग सबा में, जब कल आपने चेरे देख लियोंगे सब के, बड़े निताओं के भी, मंत्रियों के भी, माने परधान मंत्री जी का भी, कल विपक्ष का आपने देख लिया होगा, आपकी बहुत बढ़िया है, है वहाँ सत्ता पक्ष विपक्ष ऐसा लग रहा है, इस पार लोग तंत्र के हिसाब से बराबर का मुकाबला रहेगा, कल आवाज विपक्ष की ज़्यादा थी, चाहाँ सविधान के परती हो, चाहे सिनियर और जुनियर की कॉपी लेके गए आप आज पर वाले आप लोग पर तंज कस रहे हैं कि सविधान बचाने की बात वो कॉंग्रेस कर रही है, जिसने देश को एमरिजन्सी लगाया था, और एमरिजन्सी का एक काला दिन आज है अब वो कुछ भी तो कहेंगे ना, कुछ कहने के लिए बहचेगा तब ही बोल रहे हैं हो भाई ठीक है कुछ ने कुछ बोलो, लेकिन सविधान को खतरा की से था, ये भले भाती सारा देश जानता है, इनके तो मंत्रियों ने खुला कहा था, जिसने हम चार सो पार हो जाएं ये कितने एक्टिव सांसद आप साबित होने वाले हैं, सीधा जवाब और सीधा हरियाना के लोग देख रहे हैं हैं। अगर मेरट पहुश सकती है, तो सौनीपत क्यों नहीं पहुश सकती, तमाम जो सनातन के जो नियम हैं, उनको भी पालन करते हैं, और संस्रित में शपत लेके सत्पाल भ्रहमचारी ने दिखा दिया हैं, आखिरकार उनका जो पूरा जीवन रहा है, उसकी छवी उनके राजन करियर में भी नजर आएगी